कुछ दिन पहले की बात है आठ मईई 2023 को सुबह सूरतगर एयर बेस से मिग 21 फाइटर एयरक्राफ्ट ट्रेनिंग के लिए उडान भड़ता है सुबह के लगबग 9.45 हो रहे हैं और इंडियन एयर फोर्स का ये मिग 21 फाइटर एयरक्राफ्ट राजिस्तान के हनुमानकर जिले के गाउं के उपर पहुँच चुका है लेकिन ये क्या अचानक से पाइलेट को कॉक्पिट में कुछ टेक्निकल इशू सेंस हुआ है इस मिग 21 फाइटर एयरक्राफ्ट में पक्का कोई गड़वड है पाइलेट इसे हेंडल नहीं कर पा रहा है और ये तेजी से आउट आफ कंट्रॉल होकर जमीन की ओर भढ़ रहा है इंडियन एयर फोर्स के प्रोसीजर के हिसाब से पाइलेट ने सारे दाउं पेज खेल लिए लेकिन फिर भी अंसक्सफुल होने की वज़ए से पाइलेट अपनी जान बचाने के लिए तुरंत इजेक्टिक कर गया तैंक गॉड पाइलेट की जान बच गई लेकिन बेट ये बाइन सो केजी का 40 फिट लंबा जेट फाइटर खाली जगह पर ना गिरा तो और अनफॉर्चुनेटली आठ मई दो हजार तेईस को जिसका डर था वही हुआ हनुमानगर के गाउं में रती राम के घर में उसकी वाइफ के अलावा दो औरतें और मौजूद थी लीला देवी और बंतोकोर ये मिग 21 उनके उपर जाकर गिरा जिसमेंसे दो की अंदा इस्पोर्ट डेथ हो गई और एक की हॉस्पिटल ले जाने के बाद डेथ हो गई लेकिन प्रोफेसर एक एयरक्राफ्ट अगर क्रेश हो भी गया तो इसमें अतनी बड़ी बात क्या है भाई मशीन है टेक्निकल ग्लिच कभी भी आ सकता है आई एग्री लेकिन इस बात पर भी ध्यान दो की पिछले 60 सालों में 400 से जादा मिग 21 क्रेश हो चुके हैं और इन एक्सिडेंटल क्रेश की वज़े से करीवन 200 प्लस स्किल्ड पाइलेट्स और 63 प्लस सिविलियन्स अल्रेडी मारे जा चुके हैं सिर्फ 2010 से 2023 के बीच 14 मिग 21 क्रेश हुए थे जितने टोटल आस तक इंडिया को मिले या इंडिया ने बनाए हैं यानि 874 टोटल मिग 21 में से आदे से जादा तो अल्रेडी क्रेश हो चुके हैं इस मिग 21 फाइटर एयरक्राफ्ट को रिटायर एयरफोर्स ओफिसर्स फ्लाइंग कॉफिन यानि उर्ता ताबूत और विडो मेकर यानि विद्वा बनाने वाला एयरक्राफ्ट बुलाते हैं पर सवाल सिर्फ एक है अगर मिग 21 एयरक्राफ्ट सच में इतना ही बेकार है और जिस कंट्री ने मिग 21 को बनाया और इंडिया को दिया वो खुद ही उसको अपनी एयरफोर्स से हटा चुकी है तो इंडियन एयरफोर्स इसको आज भी क्यों यूँज कर रही है बस यही हम इस वीडियो में ध्यान से समझेंगे ग्राजस्तान के हनुमानगड में बड़ा हाथसा हो गया जहां आठ मैं की सुब भारतीय वायु सेना का मिग 21 लड़ाको वे मान तुर घटना ग्रस्त हो गया ग्राजस्तान के हनुमानगड की अगटना है खबर मिल रही है कि यहां पर एक मिग 21 क्रेश हुआ देखो 1963 में सोवियट यूनियन ने ये डील फाइनल की कि वो मिग 21 और उसकी टेक्निलोजी भारत को देगा मार्च 1963 में मिग 21 का पहला बैच इंडिया में आया तब से लेकर आज तक 874 मिग 21 इंडिया एक्वायर कर चुका है जिसमें से 657 को बनाने में खुद हिंदुस्तान एरनोटिक्स लिमिटेड इन्वाल्वड है इस बात में कोई दोराय नहीं है कि पिछले 60 सालों में मिग 21 ने काफी operations में participate किया और successful रहा आप ये बात भी सुनके हैरान रह जाओगे कि फरवरी 2019 में बाला कोट एर स्ट्राइक में ग्रूप कैप्टन अभिनंदन ने पाकिस्तान के 4th जनरेशन Advanced Multi-Roll Fighter Aircraft F-16 को अपने जिस एरक्राफ्ट से मार गिराया था वो मिग 21 ही था उसके अलाबा मिग 21 ने 1999 कारगिल वार में 1965 इंडो पाकिस्तान वार में और 1971 बांगलादेश वार में भी खूब कमाल किया लेकिन दिक्कत ये है कि दुनिया की हर मशीन की एक shelf life होती है मिग 21 अलरेड़ी उसकी stress limit को recommended life और flying hours को exceed कर चुका है experts के अनुसार जो मिग 21 हमें 30 साल पहले retire कर देना चाहिए था उस मिग 21 में हम hardware अपडेट कर करके आज तक रगड रहे हैं और पूर वेयर मार्शल ब्येस धन्वा कहते हैं कि मिग 21 हम आज तक इसलिए रगड रहे हैं क्योंकि हमारे पास कोई और option ही नहीं है replacement वाले फंडे को आप ऐसे समझो कि Indian Air Force की एक squadron में average 18 aircraft होते हैं और Indian Air Force के पास फिलाल 31 squadrons हैं लेकिन समस्या यह है कि security experts मानते हैं कि भारत देश की aerial security के लिए हमारी Indian Air Force के पास total 42 squadrons होनी चाहिए अगर बहुत simplify करके आपको समझाऊं तो अगर भविशे में पाकिस्तान और चाइना के against एक साथ युद्ध हुआ तो भारत को टिके रहने के लिए 42 squadrons तो चाहिए ही चाहिए यानि करीबन 700 aircrafts अब दिक्कत यह है कि हमारे पास है total सिर्फ 31 squadrons ही यानि हम पहले से ही already loss में हैं अब एक तो देश के पास पहले से ही aircrafts की कमी है उपर से सारे MiG-21 को भी अचानक से phase out कर दो इससे aerial security का क्या होगा ये आप समझ गए तो समाधान क्या है समाधान ये है कि आगे future में और जादा crashes रोकने के लिए इस काफी पुराने हो चुके MiG-21 को हटा के किसी new और high-tech jet fighter से replace कर दिया जाए अब अगर हम replacement के बारे में सोच सकते हैं तो क्या ऐसा मुम्किन है कि ex-Indian Air Force chiefs ने और prior defense ministers ने MiG-21 को replace करने का नहीं सोचा होगा obviously not उन्होंने सोचा भी, action भी लिया लेकिन ध्यान से समझो दिक्कत क्या आई बात 1983 की है MiG-21 को Indian Air Force में service करते हुए अल्रेडी 20 साल हो चुके थे और कहीं न कहीं Indian Air Force को एसास हो गया था कि आने वाले 7-8 सालों में उनके primary first line of defense fighter यानि MiG-21 को बाय बाय बोलने का समय आने वाला है लेकिन चिंता की बात ये थी कि अगर MiG-21 को हटाना है तो 40% combat strength को recover करने के लिए कुछ नया तो लाना पड़ेगा न और इस मजबूरी के चलते जनम हुआ Light Combat Aircraft Program का इस program के तहत Indian Air Force का main target तो एक ही था हम एक Light Combat Aircraft यानि ऐसा jet fighter बनाएंगे जो MiG-21 को replace कर देगा और वो jet fighter है ये तेजस अब ये LCA program की जिम्मेदारी हिंदुस्तान Aeronautics Limited यानि HAL की थी और हमारा target ये था कि हम सब कुछ भारत में ही बनाएं Obviously सब कुछ plan के तहत ही चल रहा था लेकिन इस LCA program में HAL के पास बहुत सारे targets होने की वज़े से और इंडिया के largest defense equipment importer होने की वज़े से जैसे engines etc के लिए हम अभी भार के देशों पे ही निरबर हैं इन reasons की वज़े से जो expect किया था वो नहीं हुआ यह LCA तेजस fighter jet को खुद से तयार करके Indian Air Force में लाने वाला plan हद से जादा delay हो गया यही कारण है कि Indian Air Force आज भी MiG-21 को यूज़ कर रही है अगर LCA तेजस program समय पर पूरा हो गया होता तो MiG-21 Indian Air Force में से कबके decommission हो चुके थे खेर इस पूरे duration में जो सबसे अच्छी बात थी वो यह कि MiG-21 समय समय पर upgrade होता रहा यह बात आपके दिमाग में अच्छे सी clear होनी चाहिए कि आज जो MiG-21 Indian Air Force यूज़ कर रही है यह upgraded version है वो वाला नहीं है जो हमने 1963 में Soviet Union से लिया था इसके variants को ऐसे समझो कि MiG-21 के one of the earliest variants में से था यह MiG-21 FL यह already 2013 में decommission हो चुका है एक MiG-21 M भी था जो कि 2015 में retire हो चुका है और बचे हुए जो 113 MiG-21 अभी भी Indian Air Force फिलाल यूज़ कर रही है वो है MiG-21 Bison इस बात को अच्छे से समझलो कि सबसे पुराने वाले MiG-21 में और फिलाल यूज़ हो रहे MiG-21 Bison में चमीन आसमान का फर्क है capabilities और performance को improve करने के लिए MiG-21 Bison में already बहुत शांदार updates हो चुके हैं जैसे MiG-21 Bison में upgraded avionics and electronic warfare suite है tactical data link facility है helmet mounted site है radar भी इतना upgrade कर दिया गया है कि एक साथ 8 targets को track कर सकता है और 2 के साथ engage भी कर सकता है इस बात का भी ध्यान रखो कि बाला कोट strike में group captain अभिनंदन सर ने जो use किया था वो भी MiG-21 Bison ही था और कुस दिन पहले 8 में 2013 को हनुमानगर में जो MiG-21 crash हुआ है वो भी upgraded Bison variant ही था लेकिन Bison variants भी 44 साल पहले 1979 के बने हुए हैं और कितना खींचो के जनाब इसलिए crash के chances तो इसके हमेशा ही काफी जादा रहते हैं MiG-21 के बहुत जादा crash rate का एक बहुत बड़ा reason ये भी बताया जाता है कि इसमें 40 second hand spare parts use किये जाते हैं असल में जिस देश ने MiG-21 को जनम दिया था यानि रशिया उसने तो already 1985 में MiG-21 का production पूरी तरह से बंदी ही कर दिया है इसके चलते इंडिया को MiG-21 के spare parts इसराइल और युक्रेयन से खरीदने पड़ते हैं जो कि रशिया की नजर में faulty साबित होते हैं इसके अलाबा retired air chief marshal PB Nike ने तो interview में ये भी कहा था कि मैंने 2000 घंटे से ज़्यादा MiG-21 उड़ाए हैं दिक्कत MiG-21 की नहीं है बलकि MiG-21 के crashes इतने ज़्यादा इसलिए सामने आते हैं क्योंकि Indian Air Force की aircraft fleet में सबसे ज़्यादा ही MiG-21 है इन शॉट जो सबसे ज़्यादा यूज में लिया जाएगा उसके crash होने के chances भी तो सबसे ज़्यादा होंगे Anyways, the best part is Indian Air Force ने decide कर लिया है कि 2025 तक सारे MiG-21 भी finally decommission कर दिये जाएगे और further fighter jets के crashes की news expectedly कम हो जाएगे इस वीडियो पर click करके 3D animation के तुरू समझो कि Lawrence Bistoy Salman Khan को मारने के लिए इतना committed क्यूं है